Hello everyone, welcome back to my channel Indian YouTuber में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम बनाने वाले हैं एक नई मिठाई, जल्दी से बनने वाली। और उसमें क्या करेंगे, सबसे पहले हम ये कढ़ाई में एक मग दूध डालेंगे। आपको जितनी ज़्यादा बनानी है उस हिसाब से ले लेंगे। दूध से बनी मिठाई तो बहुत ही अच्छी होती है, बट ये बहुत कम चीज़ों से बनने वाली और बहुत जल्दी बन जाएगी और बहुत ही अच्छी बनती है। और फेस्टिवल टाइम स्टार्ट हो गया है, रक्षाबंधन आने वाला है, तो बाहर की मिठाइयाँ खाने से बेटर है कि हम घर की कुछ बनी अच्छी अच्छी मिठाइयाँ खाएँ। तो ये बहुत जल्दी बन जाएगी। अब ये दूध थोड़ा सा गर्म हो जाएगा, इसको गर्म करना है। जब इसमें उबाल आ जाता है तो थोड़ा दूध गर्म हो जाता है अच्छे से। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे शुगर। ये देखो, आप जिस हिसाब से मीठा चाहते हैं, अगर ज़्यादा दूध ले रहे हैं तो थोड़ी ज़्यादा चीनी ले लीजिए, और अगर कम दूध ले रहे हैं तो कम चीनी, जितनी भी आपको बनानी है उस हिसाब से आप ले लीजिए। और इस दूध में चीनी अच्छे से मिक्स हो जाए तो अब ये हम डालेंगे मिल्क पाउडर, जो कि मार्केट में इजीली मिल जाता है। इस इन तीनों चीज़ों से हम बनाने वाले हैं आज बहुत ही अच्छी मिठाई, और बहुत ही अच्छी एकदम बाज़ार जैसी खोए की बिना खोए डाले इतनी अच्छी मिठाई ये बनेगी और इतनी जल्दी बन जाती है कि पता भी नहीं चलता, इतनी मेहनत भी नहीं लगती इसमें बनाने में। आप भी ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन बनेगी, खाने में भी बहुत अच्छी बनेगी और सबको पसंद भी आने वाली मिठाई है ये। इसको हमें पकाना है अच्छे से तब तक जब तक ये सूख नहीं जाए, एकदम मतलब थिक बैटर ना बन जाए इसका। इसको ऐसे चलाते रहना है ताकि इसमें लम्स ना पड़े, नहीं तो ये मिल्क पाउडर के अच्छे से नहीं मिक्स होगा तो फिर अच्छे से ये नहीं होगा। तो इसको हमें अच्छे से चलाते रहना है और ये धीरे धीरे फिर गाढ़ा हो जाएगा अपने आप ही। ये देखिए दूध में गाढ़ापन आने लग गया है। इसको अच्छे से चलाते रहना है कॉन्टीन्यूसली, और इसे हम तेज़ आंच पे ही करेंगे, आ, लो या मीडियम फ्लेम पे नहीं करना है, तेज़ आंच पे ही करना है। बस इसको चलाते रहना है और ये इसके बाद अपने आप ही धीरे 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 ये गाढ़ा होता जाएगा और इसमें थिकनेस आती जाएगी। फेस्टिवल सीज़न है तो बहुत मन करता है मीठा खाने का, इतनी अच्छी अच्छी मार्केट में भी मिठाई आती है तो क्यों ना हम वो घर पे ही बना लें और कम चीज़ों से ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगेगी। तो इसको आप घर पे भी ट्राई कर सकते हैं। तो ये देखिए कितना गाढ़ापन आ गया है, ये बहुत ही टेस्टी बनेगी मिठाई। सीरियसली आप इसको ट्राई करके देखिए, बहुत ही अच्छी बनने वाली है।
और ये है ड्राई फ्रूट्स, ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है, बट डाल देंगे तो और भी टेस्ट में वही कहते हैं ना, सोने पे सुहागा, वो वाली बात हो जाएगी, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो ये मैंने इसमें सिर्फ काजू और बादाम दो ही चीज़ लिए, इन दोनों को मैंने ग्राइंड कर लिया और इसमें मैंने डाल दिया है। अब इसको अच्छे से चलाना है और अच्छे से इसको एकदम थिक बैट थिक बनाना है। जो ये बैटर है इसको एकदम थिक हमें अच्छे से इसे बनाना है, चलाते रहना है। देखिए धीरे धीरे कितना गाढ़ा होता जा रहा है, ये देखिए हो गया ना गाढ़ा। इसे और भी करना है, इसको हम एकदम जैसे ड्राइनेस होती है उस टाइप का कर लेंगे। और ये मैंने इसमें ना थ्री फोर स्पून घी डाल दिया है, और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी फिर। उसको ऐसे चलाते रहना है, नहीं तो ये कढ़ाई में नीचे लग जाएगा, तो इसलिए हमें इसे चलाते रहना है ताकि ये चिपके ना और जले ना। तो इसको ऐसे ही करना, इसे और भी हमें थिक करना है, एकदम ड्राई। देखिए दिखने में कितना अच्छा लग रहा है, इसे खाने में भी बहुत अच्छा लगेगा। ये देखिए, और ये हो गया, थोड़ा सा इसे हम और करेंगे कि ताकि ये हमारे हाथ में इजीली जिस भी शेप में हम इसको बनाना चाहे उस शेप में बन जाए। तो इसको हमें और भी थोड़ा थिक करना है। ये देखिए हो गया है थिक, तो हम गैस बंद कर लेंगे। अब अब इसको ठंडा होने देंगे, गर्म नहीं, बहुत अच्छे से हो गया है थिक, इतना ही करना हमें। अब हम इसको ठंडा कर लेंगे। ये देखिए ठंडा होने के बाद अब हम इसको पेड़े के रूप में या जैसा भी आप चाहो, जिस शेप में भी आप चाहो, उसको ऐसे बनाना है। तो मैं इसको गोल गोल बना रही हूँ पेड़े के शेप में, आप देखिए ऐसे करके हम एक एक छोटे छोटे, चाहे बड़ा बनाना साइज़ या छोटा बनाना हो, आप जैसे भी चाहें वैसे बना सकते हैं इसको। और ऐसे एक एक करके हम सारा बना लेंगे। ये बहुत ही कितनी जल्दी बन गई ना मिठाई, ये बहुत ही इजी भी है और बहुत जल्दी बनने वाली और बहुत ही कम चीज़ों में, ना इसमें हमें खोए की ज़रूरत पड़ी ना किसी और चीज़ की, और इतनी जल्दी। और ये मिठाई सिर्फ आधे घंटे के अंदर बन के तैयार हो गई, पूरा प्रोसेस ही सिर्फ आधे घंटे के अंदर ही हमारा पूरा हो गया। ये देखिए ऐसे मैंने इसको छोटे-छोटे पेड़े बना लिए हैं। इसका टेस्ट भी एकदम मावे की मिठाई होती है, एकदम वैसा ही टेस्ट आएगा, एकदम आपको लगेगा ही नहीं कि ये घर की बनी मिठाई हमारी। ये देखिए मैंने सारे बना लिए हैं। अब क्या करेंगे हम इसको थोड़ा सा और ये सुंदर दिखने में भी लगे तो ये मैंने ड्राई फ्रूट्स इनको हाफ हाफ कट कर लिए हैं। अब इसको ना इससे हम डेकोरेट करेंगे एक एक करके, सब पे ऐसे करके हम लगा देंगे।
ऐसे करके आप चाहे तो इस पर पिस्ता भी, किशमिश भी, आप जो भी ड्राई फ्रूट लगाना चाहें तो लगा लें। फेस्टिवल टाइम है तो फिर क्यों ना अच्छे से इंजॉय करें। अब तो फेस्टिवल की शुरुआत ही हो गई, अब तो इतने सारे फेस्टिवल आने वाले हैं। तो बेटर है कि बाहर की मिलावटी मिठाइयों से बेटर है कि हम घर पे ही अच्छी अच्छी मिठाइयाँ बना के खा सकते हैं। और हमारे पास तो आजकल टाइम भी है तो इजीली हम बना भी सकते हैं और बच्चों के लिए भी हेल्दी है और हमारे लिए भी अच्छा है। और इस टाइम तो हर कोई अवॉइड ही कर रहा है बाहर के खाने से तो घर पे ही आप बेटर ऐसे बना सकते हैं। अच्छे से इजीली और कम चीज़ों में भी बन जा रही है और ज़्यादा मेहनत भी नहीं लग रही है कि हमें चलो बहुत चार पाँच घंटे लग रहे हैं तो कितना मुश्किल काम है, कौन बनाए तो हम सोचते हैं चलो क्यों ना मार्केट से ही ख़रीद लें। बट बेटर है कि हम घर पे ही इस तरीके से बनाएँ, जल्दी से बन भी जाएगी। और खाने का भी टेस्ट एकदम मार्केट की मिठाई जैसे आने वाला, बिल्कुल भी आपको नहीं लगने वाला है कि आपने घर पे बनाई है। आप किसी और को भी, कोई गेस्ट आते उनको भी खिलाए, वो भी बिल्कुल यही कहेंगे कि मार्केट जैसी। ये देखिए मेरी मिठाई एकदम तैयार होगी। Thank you so much guys watching for my video. Bye bye.